वेलकम होम वेलकम बाक, मेगा तुम मेरे पीछे जॉर्जिया आ सकती हो और मैं तुमारे पीछे इंडिया नहीं आ सकता बिलकुल आ सकता है तो इंडिया पर आके बहुत बड़ी गलती कर दी है गलती तुमे की, हमारे बीच आगे मुझे क्या लगत, तुम लोग इंडिया होगे हैपी हैपी, सब कुछ सही हो जाएगा मेगा वर्सिंग की सीरियल में हमें काफी एक्साइटिंग ट्रैक देखने को मिल रहा है जिया दोस्तों, फैनिली इस बार हमें खतम नहीं मेरे दोस्त, इंटर्वल आया था तेरा तो थेयर्टरी बन कर दूँगा मा जोर्जया तो मेरा देश भी नहीं था लेकिन फिर भी तेरी हालत बिगाड़ दी थी मैंना ये तो मेरा देश है, चुटकी वजाओंगा ना नाम और निशान घायब कर दूँगा तेरा बहुत घमंड है ना तुझे अपने I.S. ओफिसर होने का वो इनोसें साबित हो जा और उसे इंडिया वापस जाने का मौका मिल जाए और फैनिली वो हो चुका है और इसी के साथ या पर कही ना कही हमारी मेगा बेहाद उदास है क्योंकि उसे अजादी तो मिल गई है लेकिन उसे इंसाफ नहीं मिल पाया मनोशी किये कि सजा उसे नहीं मिल पाया और यह सब सोचकर हमारी मेगा को बहुत ही दुख हो रहा है और कही न कहीं वो बहुत इमोशनल भी है तुम एक आत्म निर्भर औरत हो जिसने अपनी लड़ाई खोद लड़ी है आने वाले एपिसोड में हमें देखने को मिलने वाले कि वह हमारी मेगा इस बार मनुझ की बातों का मुँ तोड़ जवाब देते हुए नजर आएगी जिया इस बार मेगा ने अपनी चूड़िया निकाल कर मनुझ के मुँ पर फेक मारी है अपने मंगल सूच को तोड़ कर फेक दिया है उसने अपने सिंधूर को भी मिटा दिया और कहती है कि मेगा का हम सभी लोगों को बहुत ही आकरशित करता है और इसी के साथ आपको बता दू कि एपिसोड में हमें देखने को मिलने वाला है कि इस बार अभी भी कहानी खत नहीं होया यहाँ पर अभी भी मनोझ की मन में कई सारी प्लानिंग प्लोटिंग चल रही है मेगा और अर के किये की सजा जरूर दिलवा कर रहेगी लेकिन अब आने वाला वक्त बताएगा कि अब इन दोनों में से किस की जीत होगी या तो मनोझ की जीत होगी या फिर मेगा की जीत होगी लेकिन अब आने वाले कहानी में कौन सा नया ड्रामा देखने को मिलने वाला यह बहाद इं इंडिया वापस पहुंच पाएगी या फिर जॉर्जिया में ही उसका चैप्टर हमेशा हमेशा के लिए क्लोज हो जाएगा